एक थे Sanjay Raut. आप सोच रहे होंगे कि मैं एक थे Sanjay Raut क्यों कह रहा हूं, क्योंकि Sanjay Raut जो है वो एक गुब्बारा है और उस गुब्बारे में सिर्फ एक पिन से पूरा पंक्चर होकर सारी हवा निकल जाती है। वो हवा आज सुप्रीम कोर्ट में निकाल दी। तो कल Sanjay Raut, आपको पता है, बड़ी जोर जोर से उछल रहे थे और वो कह रहे थे कि जो वहां पर रह गए हैं शिव सैनिक, उनमें शिव सैनिकों की आत्मा नहीं रह गई है, वे तो केवल लाश मात्र हैं और यहाँ जब आएंगे तो उनको सीधे हम पोस्टमार्टम के लिए भेज देंगे। अब कल Sanjay Raut को ईडी ने पोस्टमार्टम के लिए बुला लिया है और Sanjay Raut कह रहे हैं कि हम नहीं जाएंगे, नहीं जाएंगे तो अरेस्ट होंगे। वैसे आज जो सुप्रीम कोर्ट ने जो आज निर्णय दिया है उसके अनुसार जो इफेक्ट है उसका, उसका इफेक्ट ये है कि डिस्क्वालिफिकेशन तो 12 जुलाई तक नहीं ही होगी। 12 जुलाई तक तो उनको उत्तर देने का अवसर है। जो 39 लोग शिवसैनिक जो साथ में हैं, Eknath Shinde जी के साथ में हैं, सुप्रीम कोर्ट ने उनको ये कहा है कि आपके जो समय उत्तर देने का समय आपको 2 दिन का दिया गया था वो 12 जून तक दिया जाता है, 5:30 बजे तक, 12 जून 5:30 बजे तक। और 11 जून को उन्होंने हियरिंग रख ली है। 11 जून में वो तय करेंगे कि साहब डिप्टी स्पीकर इसको कुछ कर पाएगा या नहीं कर पाएगा। तो इसका नेट इफेक्ट ये हुआ कि वहां पर अब फ्लोर टेस्ट भी हो सकता है, वहां पर अब प्रेसिडेंट्स रूल भी लग सकता है, वहां पर जितने भी संविधान सम्मत और भी कदम हो सकते हैं वो उठाए जा सकते हैं। और उसके कारण हम ये कह सकते हैं कि Sanjay Raut और Sanjay Raut के पिताजी यानी कि, अ, Uddhav ठाकरे जी, आप लोग तो गए, अब आप लोगों का कोई भविष्य नहीं है। और Sharad Pawar जी जो वाकई में इन पूरे सारे शिव सैनिकों के, खासतौर से Sanjay Raut जो कहते हैं कि हमारा और कोई बाप नहीं है, हमारे बाप तो बाला साहब ठाकरे हैं, सही में तो Sanjay Raut के बाप जो है वो Sharad Pawar हैं। तो सारा ये बाप बेटे का खेल खत्म और MVA सरकार की अं-, अंतिम और उल्टी गिनती आरंभ।